So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys आज हम बात करेंगे लक्ष्मी ऑर्गेनिक के बारे में। So guys Laxmi organic industries एक दमदार स्टॉक है और गाइस यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इसके लेवल्स के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स को हम देखेंगे। और गाइस यहाँ पर एक ऐसा लेवल है जिसे अगर ये लक्ष्मी ऑर्गेनिक का जो स्टॉक है इस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो बिग फॉल यहाँ पर आ सकता है, एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। तो गाइस क्या इसे ख़रीद लेना चाहिए? तो बिल्कुल ख़रीदने से पहले वीडियो को पूरा देखना और क्या अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से ख़रीदना चाहते हो तो वो भी देखूंगा। और बड़ा टारगेट दिया गया है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स में, वो भी हम देखेंगे। तो काफ़ी कुछ बातें होने वाली है इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना गाइस। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइस बात कर रहे हैं लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ एलटीडी के बारे में। लक्ष्मी ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ एलटीडी एक दमदार स्टॉक है। चार सौ बाईस रुपये पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। बाईस रुपये पच्चीस पैसे तक स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रही है, एक फॉल हमें देखने को मिला 5.01% के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। तो गाइस गिरावट तो स्टॉक में हमें देखने को मिल रही है, बट यहाँ पर गिरावट का रीज़न भी मैं आपको अगर बताऊँ तो यहाँ पर आप देखो तो मैं किस लेवल की बात कर रहा था, तो स्टॉक में एक हमें उछाल देखने को मिला था। स्टॉक यहाँ पर हमें ऊपर जाता हुआ नज़र आता आ रहा था यहाँ पर से, और एक रिट्रेसमेंट है वो भी मैं बताऊँगा आगे। और इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर गया, बट यहाँ पर आपको एक चीज़ क्लियर देखने को मिल रही होगी कि यहाँ पर एक डबल टॉप जैसा पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नज़र आपको आ रहा होगा। और गाइस यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि अगर ये यहाँ पर नीचे की ओर ब्रेकआउट दे देता है, नीचे की ओर ब्रेकडाउन दे देता है, तो एक बड़ा फॉल आ सकता है गाइस, एक बड़ी गिरावट आ सकती है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर एक बेयरिश पैटर्न बन रहा है और बेयरिश पैटर्न जब भी बनता है तब ये तो क्लियर होता है कि हाँ गिरावट आ सकती है, या फिर हो सकता है गाइस इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर सपोर्ट लेता है तो एक जंप आ सकता है, तो ऐसा भी हो सकता है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो हमें देखने को मिलने वाली है इसमें, और मुझे तो लग रहा है कि ये कुछ इसी तरीके से साइडवेज मोमेंटम बनाएगा और इस तरीके का लेवल बना के ब्रेकआउट देने वाला है, मुझे तो ऐसा भी लगता है। बट यहाँ पर वेट करो क्योंकि इस लेवल पे सपोर्ट ये लेगा ही लेगा। चार सौ दस रुपये के आसपास और ख़रीदारी करने का आपको मौका है, तो वहाँ तक तो स्टॉक आए आने ही वाला है, और या फिर हो सकता है ये यहीं से रिवर्स हो जाए। और यहाँ पर अगर गाइस देखा जाए तो स्टॉक में तो यहाँ पर एक साइडवेज मोमेंटम बन रहा था। साइडवेज मोमेंटम बनने के बाद एक फॉलिंग वेज पैटर्न भी हम इसे कहते हैं। रेजिस्टेंस और सपोर्ट का गेम चल रहा है, रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, तो कुछ इस तरीके का पैटर्न यहाँ पर चल रहा था। और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर आया, अच्छा खासा ऊपर आया, रिटेस्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, कुछ इस तरीके के पैटर्न बन रहे हैं। और हो सकता है यहाँ से फिर एक ब्लास्ट कैंडल बने, एक हल्का सा तो नीचे आएगा, चार सौ दस रुपये तक तो ये आने ही वाला है, मैं तो बोलता ही हूँ। और यहाँ पर टारगेट तो हमारा टारगेट तो सीधा पाँच सौ पंचानवे का है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल से नीचे आया था तो वही हमारा टारगेट भी होने वाला है। सो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या गिरावट है। तो बिल्कुल इस सिमिलरिटी के साथ बढ़, बढ़ रहा था, बट अचानक से एक फॉल देखने को मिला। कहीं ना कहीं मार्केट भी यह नीचे था तो उसके कारण भी गिरा है स्टॉक। तिरतालीस रुपये तक स्टॉक में गिरावट है पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर, nine point twenty five percent के हिसाब से अच्छा स्टॉक गिरा है। और एक महीने में क्या हमें देखने को मिल रहा है गाइस, तो एक महीने में की अगर बात कर ले सैंतालीस रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर गिर गया और टेन पॉइंट सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से गिरावट हमें देखने को मिल रही है स्टॉक में। और छः महीने की अगर बात कर ले तो छः महीने में आप देख सकते हो इकतीस रुपये तक स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिली। Seven point ninety three percent के हिसाब से स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिली है। और वही गाइस अगर बात करें तो स्टॉक का मार्केट कैप क्या है, मार्केट कैप है इलेवन पॉइंट थर्टीन थाउजेंड करोड़ का। और, अ, मार्केट कैप के हिसाब से तो एक चीज़ तो क्लियर है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में स्टॉक आता है। और डिविडेंड की अगर बात कर लूँ तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट का स्टॉक डिविडेंड भी देता है। साथ ही अगर बात करें तो स्टॉक ओपन कहाँ हुआ था तो चार सौ पंद्रह रुपये के प्राइस पे स्टॉक ओपन हुआ है और चार सौ इकतालीस रुपये साठ पैसे का इसने आज हाई भी लगाया। बट सडन इसमें एक लो आ गया है, एक डाउनफॉल आता हुआ मैं नज़र आया और चार सौ पंद्रह का लो भी है। तो कहीं ना कहीं गाइस स्टॉक बुलिश तो था बट मार्केट वीक है तो इसके कारण से स्टॉक भी गिर गया। और आज मार्केट में काफ़ी बड़ा फॉल आया है गाइस, आपको तो पता ही होगा। और वही अगर देखें इसका फिफ्टी वीक्स का हाई क्या कहता है तो छः सौ अट्ठाईस रुपये का इसका हाई है और एक सौ तिरतालीस रुपये पच्चीस पैसे का इसका लो भी देखने को मिल जाएगा। वही अगर बात करें तो यहाँ पर कहीं ना कहीं बड़े टारगेट्स भी दिए जा रहे हैं बड़े बड़े फर्म्स की ओर से। यहाँ पर आनंद राठी जी है, एक एनालिस्ट है, तो उनकी ओर से एक टारगेट दिया गया है लक्ष्मी ऑर्गेनिक में। तो टारगेट प्राइस क्या है, तो पाँच सौ पैंतीस रुपये के आसपास का उन्होंने टारगेट प्राइस दिया है आनंद राठी के द्वारा, चार सौ, पाँच सौ पैंतीस के आसपास का, जो यहाँ पर एक बड़ा टारगेट भी हो सकता है और बिल्कुल अचीव हो गया गाइस, क्योंकि ऑलरेडी एक सपोर्ट तक जाएगा। बट लेवल्स मैंने आपको बता दिए तो थोड़ा आपको अवेयर रहना पड़ सकता है, क्योंकि गाइस मार्केट है, स्टॉक है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पैटर्न को भी हमें देखना पड़ता है। रेजिस्टेंस की बात कर ले तो आज रेजिस्टेंस देखा जाए तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल चार सौ बावन रुपये बावन पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल चार सौ साठ रुपये अठहत्तर पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल चार सौ छाछठ रुपये सत्तावन पैसे का आपको देखने को मिल जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की बात करें तो सपोर्ट लेवल्स में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फर्स्ट सपोर्ट लेवल चार सौ अड़तीस रुपये सैंतालीस पैसे का, सेकंड सपोर्ट लेवल है चार सौ बत्तीस रुपये अड़सठ पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है चार सौ चौबीस रुपये बयालीस पैसे का। वही अगर बात कर ले इसके प्राइस परफॉर्मेंस की तो प्राइस परफॉर्मेंस काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें देखने को मिल रहे हैं।
और वन वीक का देखे जाए तो माइनस में है nine point ninety six percent, one month का है टेन पॉइंट फोर्टीन परसेंट और थ्री थ्री मंथ्स का पॉजिटिव है two point twelve percent positive है और ईयर एंड हाफ का two point thirty three percent यहाँ पर माइनस में है। और गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज की, तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात कर ले तो ट्वेल्व लाख का है यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और फाइव लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। वही एस्टरडे की बात कर ले तो फाइव लाख का ट्रेड वैल्यू है और टू लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन वीक के एवरेज में सेवन लाख का है ट्रेड वैल्यू और थ्री लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है गाइस। और वन मंथ के एवरेज में यहाँ पर एट लाख का ट्रेड वैल्यू है और फोर लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हमने दोनों ही यहाँ पर डिस्कस कर लिया। बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर जो यहाँ पर टारगेट दिया गया है और एक फर्म है के आर चौकसी की बात कर रहा हूँ मैं, तो उन्होंने भी यहाँ पर छः सौ बीस रुपये का टारगेट दिया है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स में। तो टारगेट तो काफ़ी बड़े बड़े दिए जा रहे हैं। और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की बात कर लूँ तो 92 परसेंट पॉजिटिव है और बाय के लिए कह रहा है। और वही गाइस अगर बात करें तो मेरा ओपिनियन है कि ये चार सौ दस रुपये तक तो आएगा ही आएगा, मेरे को तो ऐसा फेल हो रहा है। और लेवल्स भी वही बता रहे हैं, तो आठ परसेंट तक का सेल के लिए भी कहा जा रहा है लोगों से। रेवेन्यूज अच्छे बढ़े हैं, यहाँ पर नेट प्रॉफिट अच्छा बढ़ा है। और गाइस वही अगर बात कर लें प्रमोटर्स की होल्डिंग क्या है तो seventy two point ninety two percent की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर्स की है। एफ I की होल्डिंग है zero point thirty three percent, D I की होल्डिंग है थ्री पॉइंट ट्वेंटी एट परसेंट और पब्लिक होल्डिंग है twenty three point forty seven percent. तो गाइस ओवरऑल हमने लक्ष्मी ऑर्गेनिक के बारे में काफ़ी कुछ बातें कर ली और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.